प्रहलाद जोशी को भी शपत के लिए फोन किया गया आरल्ड अद्यक्ष जैन्त चौदरी और अनुपरिया पतेल भी इसमें शामिल है हम के नेता जीतन राम मांची को भी फोन गया तो वहीं जेडियू नेता लालन सिंग और रामनाथ ठाकुर को भी फोन गया है दोनों चेडियू कोटे से बन सकते हैं मंतरी चिराग पासवान एल जेपी आर से बन सकते हैं मंतरी जेडियस के एटडी कुमार स्वामी को भी फोन गया हुआ है और ये देखे शपत ग्रहन समारों से पहले ये एक महत्पपूर बैठक बुलाई गई है बड़ी खबर आपको देने हैं जा मोधी सरकार में शेपर ग्रहन के लिए नए मंतरियों को फोन जाना शुरू हो चुका है और नए मंतरियों को जिनमें नाम है वो भी आपको बता दें के इंदरी ग्रह मंतरी अमिट शाह का नाम शामिल है रक्षा मंतरी डाजना सिंग, सरक परिवान मंतरी नितिन गटकरी, साती संसर्य कार मंतरी प्रहलाज जोशी को फोन जा चुका है आर एलडी अध्यक्ष जैनत चौधरी अनुपरिया पटेल, हमके नेता जितनामा जी, जेडियों नेता ललन सिंग और रामनात ठाकुर को भी फोन गया तुमाई दोनों जेडियों कोटे से बन सकते हैं मंतरी, चिराख पासवान, ल्जेपी से बन सकते हैं मंतरी जेडिय स्टी कुमा स्वामी को भी फोन गया हुआ है और चली सिदे रुख करेंगे समधाटात दिली से पवन जुर गया है पवन लगतार हल्चल तेज़ होती जा रही है और जो मंत्री हैं उनको फोन भी जाने शुरू हो चुके हैं जो मंत्री बनाए जाने उनको भी फोन जाने शुरू हो चुके हैं और कौन-कौन सेंट में नाम शामिल है पवन देखे जाहिर तोर पर चुकि आज शाम को सवा साथ बजे राश्पती भवन में शबत ग्रण समारों का कारेकरम होना है तो ऐसे में कल देर रात तक जो बैठक चली बीजेपी अध्यक जेपी ने डार ग्रह मंतरी हमें शा के बीच में उसमें तमाम जो नाम थे उनको फाइनल कर लिया गया था उसमें जतने भी जो सहयोगी दल है अंडिये के उसमें से कौन कौन मंतरी बनेगा उनके नाम तेह हो चुके थे उसके अलावा जो है बीजेपी से कौन कौन मंतरी बनेगा उन सब के नाम तेह हो चुके थे अगर आप बात करें तो तमाम जो नाम है वो अब सामने निकल कर आ रहे हैं चुकि अब से थोड़ी देर के बाद में तमाम जिन लोगों को फोन पहुँच गया है वो प्रदानमंतरी आवास जाएंगे साथ लोकल लियान मारग और वहां जाकर प्रदानमंतरी के साथ सुबह नास्ते पर चर्चा होगी चुकि ऐसे एक जब से 2014 से प्रदानमंतरी नरिदमोदी ने प्रदानमंतरी पत्की शपत ली है तो जब भी मंतरी मंदल विस्तार होना होता है या नए मंतरी मंदल का धन उना होता है तो प्रदानमंतरी उनसे तमाम जो बनने वाले मंतरी होते हैं उनके साथ मुलाकात करते हैं उनके साथ संभाद करते हैं उनके साथ बताते हैं कि किस तरह से उनको मंत्री मंदल में साथ रहकर काम करना है तो यह तमाम जो प्रक्रिया है वो चलती हुई आ रही है तो उसी के तहल अब से थोड़ी देर के बाद में तमाम जो लोग हैं वो प् पहुंच गया है नितिन गड़करी राजना सिंग अमिश शाहत प्रेलाज जोशी अर्जुन राम मेगवाल समय तमाम जो निता है उनको फोन जा चुका है यहां जो शांसद है उनके पास फोन जा चुका है जैन चौदरी अनुप्रिया पतेल दोनों को मंतरी बनना है तो इन तमाम जो लोग हैं उनके पास अब दीरे-दीरे फोन पहुंचना शुरू हो गया है जितन राम माजी की बात करें चिराग पासवान की बात करें या जेडियू के रामना ठाकर और ललन सिंग की बात करें तो इन तमाम जो सहयोगी दलो पहले जो है फोन कॉल जो है सहयो यानि कि जब प्रदानमंत्री साथ चाहे पर बैटके बातचीत करने हैं तो यह माना जाता है कि उनका मंत्री मंडल में इस्थान मिलना तै हो चुका है तो ऐसे में तमाम जो निता हैं उनके पास अब दीरे दीरे फोन पहुंचना शुरू हो गया है बिलकुल और यह जो बाप नाम बता रहे हैं इनके पास पूर्ण पहुंचना शुरू हो चुका है और अभी क्या हल्चल वहाँ पर हो रही है क्योंकि तमाम तैयारियां की जारी है हम देख पा रहे हैं कि नरेंदर मोली भी तैयारी में जुटे हुए जो आप देख सकते हैं यहां भी तैयारी की जारी है क्योंकि यहां यहां शाम को जब शपत गर्ण समारो संपन हो जाएगा तो उसके बात में शाम को यहां भी NDA के सांसदों का डिनर होना है तो उसके लिए यहां अंदर जो है जेपी नड्या के आवास पर तैयारियां लगातार की जा रही हैं तकरीवन तीन सो के आसपास जो लोग हैं वो यहां शाम को इस डिनर में शामिल आउँगे तमाम जो NDA के सांसद है या जो नेता है एंडिय घटक दलों के वो यहां डिनर में शामिल होंगे तो उन सब को लेके यहां लगातार बीजेपी अध्यक जेपी नड़ा के आवास पर तैयारियां की जा रही है प्रधान मंत्री आवास पर एक तरफ अपनी तैयारी चल रही है चुकि तमा मुदी संभावित मंत्रियों के साथ सारी ग्यारवजे चाय पर कर सकते हैं मुलाकात सूत्रों के हवाले से बड़ी जानकारी मिल रही है कि चाय पर मुलाकात कर सकते हैं दरेंद्र मुदी और अब बात भोपाल से बड़ी ख़बरी की जाथ सूत्रों के हवाले से बड़ी जानकारी है कि इंद्री मंत्री मंदल पर फॉर्मुला तैह हो चुका है मदप्रदेश को मिल सकते हैं चार मंत्री जी हां सिंडिया और शिवराज का नाम शामिल है लगभग तैम आना जा रहा है जिसमें बीडी शर्मा को रास्क्री संगठन में जगा मिलेगी कोई बड़ा एहम पद मिलने की ख़बर है MP से दो नए चेहरे मोधी मंत्री मंदल में शामिल हो सकते हैं सूत्रों के मुताबिक बड़ी जानकारी मिल रही और देगे यह जो दो चुकि जो तरह दिते सद्या पहले से नागरी को डियाद मंत्री का पड़ाद संभाल चुके हैं और उसके बाद ऐसा माना जा रहा है कि जो शिवरा सिंग चुहान है उन्हें कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है बीजेपी प्रदेश अदक्ष बीडी शर्मा को भी एक बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है बड़ा पत दिया जा सकता है केंदर में क्योंकि मध्यप्रदेश का जो परिणाम है वो वाकई में बहुत ही अच्छा है और उन्दा प्रदेशन भारती जन्था पार्टी का सबसे जादा मध्यप्रदेश में रहा है और हिंदी पटी राज्यों के अगर बात करें तो सबसे जादा सीटे जो आई है वो मध्यप्रदेश में ही आई है 29-29 लोग सबासी बीजेपी ने क्लेन स्विप कर दिया सबसे उमडा प्रदेशन हिंदी पटी राज़ों में सबसे बहतर प्रदेशन था मध्यप्रदेश में बीजेपी के लिए और आप देखा जा रहे है कि चार चेहरों को जगा मिल सकती है जिशन तौर देखिए मद्पधेश ने बीजेपी की जीट में, इंडिया की जीट में सबसे महतमूर्ष भूमिका निभाई है और मद्पधेश शा recommend अर्पिशन अर्डेशन अभिजेपी कर रहा है उसी के बलबूते जो सरकार है वो कही केंडर में नजर आरही है तो इसे साफ तोर पर ये जाहर होता है कि मद्वदेश का जो कद है वो केंडर में बढ़ेगा और मद्वदेश को powerful departments जो हैं वो कही न कहीं मिल सकते हैं और बड़ा participation मद्वदेश का हो सकता है फिलाल जो जानकारी मिल रही है उसके एनुसार 4-5 मंत्रीपत जो है वो मद्वदेश में आ सकने हैं जिसमें सबसे प्रबल दो नाम हैं जिनको लिकरम लगतार जिकर कर रहे हैं जो मोजूदा केंडरी मंत्री है जोतराधिस सिंध्या और उनके 37 शिवरा सिंग चुहान जिन्ह नजर आई तो बीजेपी वीडी शर्मा को इस शांदार काम के बदले क्या कुछ उपार देती है ये जरूर देखने वाली बात होगी क्या उन्हें केंदर में जगा मिलती है या फिर राश्ट्री संगट हैं में कोई आहम जिम्मेदारी दी जाती है फिलाल इस पर सस्पेंस ज रहे हैं देश की सत्ता के केंद में भी रहे हैं तो किसी स्टी या ऐसी वर्गस से जो एक मंत्रीपद है वो मद्वदेश में दिया जा सकता है या फिर किसी महिला का नाम जो है वो भी आगे किया जा सकता है अब देखना होगा कि बीजेपी किसे तवज्जो देती है और मु क्योंकि 29-39 सीटों पर बीजेपी जो है वो मत्वदेश में चुनाव जीती है और इसी के कारण एक बहुमत की एंडिया के बहुमत की जो सरकार है वो केंद्र में नजर आ रही है बहुत शुक्रिया आपका वाशू उत्माम जानकारी साजा करने के लिए तो इस तरीकी से चार चहरे मोधी कैबिनेट में शामिल होने की बात कही जा रही है और आगे बढ़ेंगे जहां नरेंद्र मोधी की संभावित मंत्रियों के साथ मुलाकात मानी जा रही है सारे 11 बजे चाय पर चर्चा कर सकते हैं नरेंद्र मोधी मुलाकात के दौरान चाय पर चर्चा हो सकती है सुत्रों के हवाले से बड़ी खबर मिल रही है और आप देखे कि लगतार बैटकों को दौर जारी रहेगा क्योंकि बीजेपी और एंडिये में जो चेहरे शामिल है और इनमें से कुछ चेहरों को जिनको मंत्री पत दिया जाना है और आज चाय पर चरचा करेंगे सारी 11 बजे नरेंदर मोदी संभावित मंत्रियों के साथ मुलाकात कर सकते हैं और बाचीत हो सकती है आगे की जो प्लैन होंगे जो आगे किस तरीके से सरकार को चलाना है यहां चाय पर चर्चा आज नरेंद्र मोदी सम्भावित मंतरियों के साथ सुबह सारे ग्यारा बजे करने वाले हैं इनमें कई नाम शामिल हैं जो सम्भावित नाम की लिस्ट हम आपको दिखा रहे हैं उन सभी को बुलाया गया है और नरेंद्र मोदीन के साथ बैठक करेंगे चाय पर जर्चा होगी सम्भावित जो सेक्टर्स दिये गए हैं जो विभाग दिये गए हैं जो मंतरी पर दिये जाने हैं उनको लेकर बाच्चीत हो सकती है और आगे क्या कुछ रहेगा वो तो आपको दिखाएंगे ही चाहिए जब तक आपका शबत गर्ण समारो ना हो जाए तब तक आपको किसी मीडिया परसंद से बात नहीं करनी है बहुत जादा जानकारी नहीं देनी है तो ऐसे में सभी नेता जो हैं अमारी तगवाम जोतने भी उतरप्रदेश के नेताओं से बात चीत हुई तो सब कही ना कहीं बचते हुए नजरा रहे हैं कोई यह सबस्ट रूप से बता नहीं रहा है कि किसके पास फोन गया है किसके पास नहीं गया है तो ऐसे में अभी यह पता करना बहुत मुश्किल है लेकिन लगातार आप लोगों के पास दीरे दीरे फोन पहुचना शुरू हो गया है RLD अध्यक जैन चौदरी के पास फोन पहुँच गया है उनको शबत करें उसको प्रधान मंतरी के आवाज पर पहुचना है साड़े 11 बजे वहाँ चाय पर चर्चा प्रधान मंतरी करेंगे तो यानि मना जाए कि उनको मंतरी मंदल में जगे मिल रही है उसके अलाबा जो अन नेता है उनको भी दिरे दिरे फोन पहुचना शुरू हो गया है और सब लोग को 11 बजे प्रधान मंतरी आवाज पर पहुचना है प्रधान मंतरी के साथ चाय पर चर्चा करने के लिए तो देखा आपने चाय पर चर्चा करने के लिए इन सभी लोगों को पहुचना है और जैसा की पवट भी बता रहे हैं कि कुछ प्रोटोकॉल्स के तहत है आप मीडिया से बात्चित करने के लिए मना किया है और जाई से बात है कि यह होता है तक जेपी नडड़ा है उनके आवास पर लगातार तयारिया जो है वो डिनर को लेकर की जा रही है और वहां शाम को जो डिनर होगा उसमें तमाम जो एंडिये के जो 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 सांसद हैं वो इस दिनर में मौझूद रहेंगे आप तस्मीरों में देख सकते हैं कि यहां जो सम हैं वो पूरी की जा रही हैं चुकि शाम को पहले सवा साथ बजे शबत गरन समारों होगा और शाम को सवा साथ बजे के बाद में फिर यहां जब शबत गरन समारों की समापती हो जाएगी तो उसके बाद में जो है वो यहां तमाम जो लोग हैं यहां पहुचेंगे आप त सेक्यूर्टीज के बीच में ये निकल रहे हैं और जाई से बात है कि आज जो संभावी तमंत्रियों के साथ मुलाकात हो रही है नरेंद्र मोदी ये मुलाकात करने वाले हैं सुबह सारी 11 बजे चाय पर चाचा हो गया और शायद इस चाचा के दोनान जेपी नड़ा भी शाम और इसके बार जो भी कारिक्रम होंगे वो तो आपको बताएंगे ही लेकिन जो संभावित मंत्रियों को बुलाया गया है उनमें कई सारे नाम शामिल हैं अब जब बात करने की कोशिश भी उनसे अगर की जा रही है तो यही कहा जा रहा है कि अभी फिलहाल उन्हें मीडिया जबाहलाल नहरों की बाद ऐसा करने बाले नरेंदर मुदी पहले ऐसे नेता है जो लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री पत की शपत लेने वाले हैं और इससे पहले 2014 में नरेंदर मुदी ने प्रधान मंत्री पत की शपत ली थी और उसके बार 2019 में लगातार दूसरी बा नरेंद्र मोधी प्रधान मंतरी पत की शपत लेते हुए नजर आ रहे हैं साथी 2019 तीस मैट 2019 को भी उन्होंने दूसरी बार देश की कमान संभाले और प्रधान मंतरी पत की शपत लियो तीसरी बार देखिए आज शाम साथ बच कर पंदरा मिनट की वो घड़ी होगी जब तीस बार देश के जो प्रधान मंतरी हैं पत की शपत लेने वाले हैं नरेंद्र मोधी और ये खास तीन तस्विर आपको लिखा रहे हैं आज के पूरे दिन का जो कारिक्रम होगा वो भी आपको बताएंगे रास्ट्रपती भवन में शपत ग्रहन समारो